हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अपनी यूट्यूब चैनल Anupam homeopathy में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं डॉक्टर अनुपम पाठक आज आपको होम्योपैथी क्या है तथा इसका आविष्कार किसने किया है इसके विषय में आपको मैं कुछ बताऊंगा। होम्योपैथी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है जो दो शब्दों से मिलकर बना है, होम्यो और पैथी। होमो जिसका अर्थ है सिमिलर तथा पैथी जिसका अर्थ है सफरिंग, अर्थात होम्योपैथी समरूपता के सिद्धांत पर आधारित है। डॉक्टर हैनीमैन द्वारा प्रवर्तित होम्योपैथी का मूल सिद्धांत है सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंटल, अर्थात समा समम समयति। इस नियम के अनुसार जिस औषधि की अधिक मात्रा स्वस्थ शरीर में जो विकार पैदा करती है उसी औषधि की लघु मात्रा वैसे ही समलक्षण वाले प्राकृतिक लक्षणों को नष्ट भी करती है। उदाहरण के लिए कच्चे प्याज काटने पर जुकाम के जो लक्षण उभरते हैं, जैसे नाक आँख से पानी निकलना, उसी प्रकार के जुकाम की स्थिति में होम्योपैथी औषधि एलियम सिपा देने से ठीक भी हो जाता है। होम्योपैथी की डेफिनेशन क्या रहती है इसके बारे में आपको बताता हूँ। किसी के भी स्वस्थ शरीर में यदि किसी एक दवा का बार बार प्रयोग करते रहने पर दवा के लक्षणों जैसे उत्पन्न कितने ही रोग के समान लक्षण प्रकट हुआ करते हैं, यदि किसी बीमारी में वे सब लक्षण प्रकट हों तो उस रोग में उसी दवा की सूक्ष्म मात्रा का प्रयोग कर जो चिकित्सा की जाती है उसे ही हम होम्योपैथी या सदृश विधान चिकित्सा कहते हैं। होम्योपैथी में रोगियों को एक समय में एक ही औषधि को देने के निर्देश दिया जाता है। हैनीमैन के अनुभव के आधार पर एक बार में केवल एक ही औषधि का विधान निश्चित किया था, किंतु अब इस मत में भी पर्याप्त परिवर्तन हो गया है। आधुनिक चिकित्सकों चिकित्सकों में कुछ तो हैनीमैन के बताए मार्ग पर चल रहे हैं और कुछ लोगों ने अपना स्वतंत्र मार्ग निश्चित किया है और एक बार में दो तीन औषधियों का प्रयोग करते हैं। होम्योपैथी की जो नींव है वो डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन ने सन सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में डाली थी। वे जर्मनी के एक कीर्ति प्राप्त उच्च पदवीधारी एलोपैथिक चिकित्सक थे। वे कितने ही प्रधान चिकित्सालयों में बहुत से रोगियों का इलाज कर अंत में यह बात उनके ध्यान में आई कि अनुमान से रोग का डायग्नोज कर और कितनी ही जगह अनुमान पर निर्भर रहकर दवा देने के कारण बहुत सी हानियाँ होती हैं, यहाँ तक कि इस तरह बहुत से रोगियों की मृत्यु तक हो जाया करती है। उन्हें बहुत ही पश्चाताप हुआ और अंत में उन्होंने इस प्रकार की भ्रमपूर्ण चिकित्सा द्वारा असत उपाय से धन उपार्जन करने की लालसा ही त्याग दी और निश्चय किया कि अब पुस्तकों का भाषांतर करके वे अपनी जीविका का निर्वाह करेंगे। एक दिन एक मटेरिया मेडिका का अनुवाद करते समय उन्होंने देखा कि स्वस्थ शरीर में यदि सिनकोना की छाल सेवन की जाए तो कंपज्वर पैदा हो जाता है और सिनकोना ही कंपज्वर की प्रधान दवा है। यही डॉक्टर हैनीमैन की नवीन चिकित्सा के आविष्कार का मूल सूत्र हुआ। इसके बाद इसी सूत्र के अनुसार उन्होंने कितने ही भेषज द्रव्यों का स्वयं सेवन किया। उनसे जो जो लक्षण पैदा हुए उनकी परीक्षा की। साथ ही किसी रोग में यदि वे ही सब लक्षण दिखाई देते तो उसी भेषज द्रव्य को देकर वे रोगी को रोगमुक्त भी करने लगे। हैनीमैन अब तक पहले की भांति एलोपैथिक अर्थात स्थूल मात्रा में ही दवाओं का प्रयोग करते थे। इससे उन्हें अब यह मालूम हुआ कि रोग आरोग्य होने पर भी कुछ दिन बाद रोगी में दोबारा कितने ही नए कुलक्षण उत्पन्न होते हैं। जैसे क्विनाइन को सेवन करने पर ज्वर तो आराम हो जाता है, पर इसके बाद रोगी में रक्तहीनता, प्लीहा, यकृत, प्लई, शोथ, धीमा बुखार इत्यादि नाना प्रकार के नए नए उपसर्ग प्रकट होकर रोगी को एकदम जर्जर बना डालते हैं। बस उसी समय उन्होंने दवा की मात्रा कम करना स्टार्ट कर दिया। इससे उन्हें मालूम हुआ कि परिमाण या मात्रा भले ही कम हो, आरोग्यदायिनी शक्ति पहले की तरह ही मौजूद रहती है, बल्कि जो दुष्परिणाम बताए गए हैं वे नहीं पैदा होते। अंत में उन्होंने दवा का परिमाण क्रमशः भग्नांश के आकार में प्रयोग करना आरंभ किया और वे भग्नांश दवाएं फ्रेंच स्प्रिट, दूध की चीनी, चुवाया हुआ पानी इत्यादि औसत गुणविहीन चीज़ों के साथ मिलाकर व्यवहार करने लगे। यही इस समय सदृश विधान या होम्योपैथी चिकित्सा के नाम से प्रचलित हो रहा है। एंड में बस आपसे इतनी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। इससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप आप लोगों तक आती रहे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।